एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस वीडियो में हम बात करेंगे निफ्टी की और निफ्टी का हम monthly chart, weekly chart, day chart plus short term chart यानी 15 मिनट चार्ट को एनालिसिस करेंगे और देखेंगे किस तरीके का price action यहाँ पे बन रहा है। साथ ही साथ ऑप्शन चेन डाटा को भी देखेंगे यहाँ पे कि ऑप्शन चेन डाटा में क्या चेंजेस आए हैं, क्या निफ्टी बड़ी तेजी के लिए तैयार हो चुका है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझेंगे यहाँ पे निफ्टी का ऑप्शन चेन डाटा क्या कह रहा है। बट उससे पहले इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। लास्ट वीक में मैंने एक jackpot intraday trading course launch किया था जिसमें आप दो रुपये, पाँच रुपये, सात रुपये का ऑप्शन खरीद के उसको तीस और चालीस रुपये पे कैसे बेच सकते हो उस चीज़ के बारे में बताया गया था। प्लस साथ ही साथ में आप कैसे अपनी ब्रोकरेज को बचा सकते हो, जो लाखों रुपए की ब्रोकरेज आप साल भर में भर रहे हो उसको कैसे आप अंडर फिफ्टीन थाउजेंड ला सकते हो, इसके बारे में भी यहाँ पे मैंने बताया था। तो आप यहाँ पे इस चीज़ को अगर आपने वो कोर्स अभी तक नहीं लिया है तो आप बारह सौ रुपये पे करके वो कोर्स ले सकते हो। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पे निफ्टी के बारे में। बट निफ्टी से पहले हम चलते हैं डाउ फ्यूचर पे। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यूएस मार्केट के अंदर काफ़ी अच्छा नीचे से बाउंस देखने को मिला था। ऑलमोस्ट डाउ जोन्स करीब 300 पॉइंट चढ़ के और नैस्डैक करीब 100 पॉइंट ऊपर चढ़ के बंद हुआ था, जो कि एक एक्सपेक्टेशंस था। साथ ही साथ एस एंड पी 500 भी करीब एक परसेंट यहाँ पे जंप हुआ था और एस एंड पी 500 विक्स सात परसेंट गिरा था, 26 के पास आ गया है। एक चीज़ आप समझ लीजिए, अगर विक्स लोअर होता है तो मार्केट स्टेबल होता है और धीरे-धीरे ऊपर जाने की कोशिश करता है। अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ दिनों में अगर आप देखोगे, यहाँ पे मैं अगर वन ईयर के हिसाब से देखूँ तो आप देखोगे तो करीब-करीब आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि पिछले कुछ दिनों में कंटिन्यूअसली जो विक्स है वो 25 के ऊपर बना हुआ है और ये 25 के पास आ गया है। ठीक है, और मार्केट में चलने के लिए ऊपर काफ़ी अच्छी जगह भी बची है। तो यहाँ से एक मार्केट हो सकता है पाँच छः परसेंट की तेज़ी दिखा सकता है यूएस मार्केट, डाउ जोन्स और नैस्डैक, तो उसका फ़ायदा हमारे अपने मार्केट में भी मिल सकता है। तो ठीक है, इस चीज़ को आप समझ लीजिए कि अब आपको थोड़ा सा तेज़ी में ही रहना है, जब तक ये विक्स 30 के ऊपर दोबारा से नहीं जाता आपको थोड़ा सा तेज़ी में ही रहना है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। अब चलते हैं निफ्टी के ऑप्शन चेन डाटा पे। ऑप्शन चेन डाटा पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे निफ्टी की जो लास्ट क्लोजिंग आई है वो आई है 15,750 की। तो 15,750 की क्लोजिंग आई है, तो यहाँ पे आप देखोगे तो 15,700 की पुट पे करीब करीब 31 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, 15,600 की पुट पे 39 का और 15,500 की पुट पे 41 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। कॉल साइड पे देखोगे तो 15,500 की कॉल पे सिर्फ 5.8 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, 15,600 की कॉल पे 12.5 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, 15,700 की कॉल पे 26 लाख का और 15,800 की पे 40 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। यानी मार्केट के लिए अब सिर्फ 15,800 ही आपके लिए एक इंपॉर्टेंट हर्डल है। अगर यहाँ पे open interest let us suppose 40-50 lakh का ऐड हो जाता है तो आप समझ जाइएगा कि मार्केट रेडी हो चुका है सोलह हज़ार को ब्रेक करने के लिए। और पंद्रह नौ सौ पे अगर आपका चालीस पैंतालीस लाख का ओपन इंटरेस्ट ऐड हो गया तो निफ्टी तैयार है सोलह हज़ार सौ, दो सौ और एक सौ पचास तक जाने के लिए। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अगर यहाँ पे थोड़ा सा और अंडरस्टैंड करोगे तो देखो, अब अगर मार्केट के लिए एक हर्डल की बात करी जाए ओपन इंटरेस्ट वाइज, वो पहला है पन, आपका पंद्रह आठ सौ, दूसरा है सोलह हज़ार। ये दोनों लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। सोलह हज़ार सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल है, ठीक है। बट because of एक गैप जो क्रिएटेड है पंद्रह आठ सौ से लेके सोलह हज़ार दो सौ का, वो गैप की वजह से ये ईजिली इसको ब्रेक कर सकता है। बस हमें एक ट्रेंडिंग मार्केट चाहिए जो कि मंडे या ट्यूसडे के ट्रेडिंग सेशन में बन सकता है, ठीक है ना। इतना आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा। अगर ट्रेंडिंग मार्केट बनता है तो डेफिनेटली आपको एक लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करनी चाहिए और उसको एटलीस्ट तीन सौ चार सौ पॉइंट के गेन के लिए होल्ड करना चाहिए। इतना यहाँ पे आपको क्लियरली ऑप्शन चेन डाटा से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं चार्ट पे और चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे मंथली चार्ट। मंथली चार्ट में आप देखोगे तो देखो क्लियरली दिख रहा है कि हमारा जो लास्ट मंथ कंटिन्यूसली तीन महीने से हम गिर रहे थे। तो अगर देखा जाए हिस्टोरिकली हम जब भी लास्ट तीन महीने से कभी गिरे नहीं है, फिर हमने एक बाउंस बैक दिखाया दिया है, ठीक है ना, आपको एक बाउंस बैक ज़रूर मिला है। तो ये जो मंथ है वो एक बाउंस बैक मंथ हो सकता है, इसीलिए आपको पहले डे से ही आपको एक अच्छी खासी बाइंग यहाँ पे निफ्टी और बैंक निफ्टी में देखने को मिल रही है। तो ये वाला मंथ हम समझ सकते हैं कि थोड़ा सा पॉजिटिव रह सकता है। तो मंथली चार्ट पे हमारे पास क्या है, पॉजिटिव कैंडल यहाँ पे हमें मिल सकती है, ठीक है। वीकली चार्ट देखते हैं। वीकली चार्ट पे आपको यहाँ पे क्या है, अब देखो यहाँ पे हम दो वीक गिरे, दो वीक के बाद हमने एक बाउंस बैक किया है, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक कह सकते हैं एक हैमर टाइप की कैंडल वीकली चार्ट पे बन रही है, तो हो सकता है इसके ऊपर हम जो निकलेंगे यानी 15,930 के ऊपर निकलेंगे तो एक अच्छा खासा मूव यहाँ पे बन सकता है, ठीक है। तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं डे चार्ट पे और डे चार्ट पे देखते हैं कि डे चार्ट पे कैसी पिक्चर दिख रही है। डे चार्ट पे भी आपको सेम आपको नीचे से काफ़ी अच्छी बाइंग दिखी और एक हैमर टाइप का कैंडल आपको दिख रही है। तो जब भी ऐसी कैंडल बनती है तो मार्केट कैसा क्या करता है उसको हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये कैंडल आपको यहाँ दिख रही है, ठीक है। यहाँ पे भी same as it is candle बनी है, एक मार्केट ने मूव दिया। यहाँ पे भी सेम कैंडल बनी है, मार्केट ने मूव दिया, ठीक है। थोड़ा सा और पीछे चलते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो ये कैंडल बनी है सेम टाइप की, मार्केट ने एक मूव दिया। यहाँ पे आप देख सकते हो कि सेम टाइप की कैंडल बनी, मार्केट ने मूव दिया। यहाँ पे भी आप कह सकते हो बस कलर चेंज है, मार्केट ने मूव दिया। तो there will be the maximum chances कि यहाँ पे एक अच्छा मूवमेंट बन सकता है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया। अब वो मूवमेंट किस किस लेवल तक बन सकता है उसको हम अंडरस्टैंड करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहली चीज़ आती है, अगर मैं यहाँ पे टाइम फ्रेम को छोटा करता हूँ, फिफ्टीन मिनट पे लेके जाता हूँ, तो आप देखो।
सबसे पहले ये है आपके पास निफ्टी के लिए डाउनवर्ड trend लाइन है, हम उस पर फोकस करेंगे, ठीक है। और ये डाउनवर्ड trend लाइन करीब करीब आपको कुछ इस तरीके से बन रही है, ठीक है। तो हमारे पास सबसे पहला इंपॉर्टेंट लेवल है ये, जो कि है आपका 15,850, ठीक है। 15,850 के ऊपर अगर निफ्टी एक मिनट पाँच मिनट भी ट्रेड करेगा तो हम यहाँ पे बाय करेंगे, स्टॉप लॉस हम लगा देंगे 15,800 का। देखो सिंपल सी चीज़ है, अब मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ आपको इस ब्रेकआउट को कैसे प्ले करना है। Let us suppose ये ब्रेक हुआ, ब्रेक हुआ, आप बाय करिए, 15,800 का स्टॉप लॉस लगा दीजिए। अगर इसको ऊपर जाना ही है, ठीक है ना, अगर इसको ऊपर जाना है तो ये 15,800 को दोबारा ब्रेक करने आएगा ही नहीं, ठीक है ना। अगर इसको ऊपर जाना है तो जाहिर सी बात है अगर ऊपर जाएगा तो आपको प्रॉफिट मिल जाएगा। अगर ये नीचे आ जाता है, इस लेवल से नीचे आता है तो 15,800 आपका स्टॉप लॉस है। 15,800 के नीचे ट्रेड करेगा तो इसका मतलब क्या है कि आपका जो ब्रेकआउट था वो फेलियर हो गया है। तो आपको सिर्फ 50 पॉइंट का ही यहाँ पे लॉस होगा और कमाने के लिए कितने बचे पड़े हैं ऊपर, करीब करीब आपके पास 150 पॉइंट तो 16,000 के लेवल का है और अगर 16,000 के ऊपर जाता है तो 100 पॉइंट एक्स्ट्रा है, 250 पॉइंट तक का आपको यहाँ पे रिवॉर्ड देखने को मिल सकता है। तो आपको सिंपल सी Strategy फॉलो करनी है कि आप 15,800 के स्टॉप लॉस से जैसे ही निफ्टी 15,850 निकालता है आप बाय करके काम कर सकते हो, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। ऊपर टारगेट के लिए अगर देखा जाए तो टारगेट के लिए आपके पास पूरा गैप है। सिंपल सी चीज़ है, अगर मार्केट ट्रेंडिंग हुआ तो फिर ये पूरा एक गैप है जो कि अराउंड सोलह हज़ार एक सौ सत्तर अस्सी के लेवल तक यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। इतना आपको यहाँ पे समझ में आ रहा है। अब यहाँ पे आपको price action सिर्फ देखना है कि किस तरीके का price action बन रहा है। Price action मीन्स आपका एक पॉजिटिव price action बनना चाहिए, मीन्स एक हाई बना, रिट्रेस हुआ, फिर हाई बना, फिर रिट्रेस हुआ, फिर हाई बना, फिर रिट्रेस हुआ, इस तरीके का price action बन रहा है जो कि आप लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अगर आप देखोगे थोड़ा सा तो आपको दिखाई देगा, ठीक है। ये देखो, आप यहाँ पे अगर थोड़ा सा फोकस करोगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि ये फॉल आया, इस फॉल के बाद price action आप देख रहे हो यहाँ पे चेंज होता हुआ दिखाई दिया। अगर मैं आपको यहाँ पे पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे ले जाता हूँ तो यहाँ से आपका जो price action था वो चेंज होता हुआ आपको दिखाई दिया। ये मूव आया, ठीक है, एक हाई लगा, रिट्रेस हुआ, फिर ये एक और हाई, फिर आपका रिट्रेस हुआ, फिर ये एक और हाई, फिर रिट्रेसमेंट, फिर एक और हाई, फिर रिट्रेसमेंट, फिर एक और हाई, फिर रिट्रेसमेंट, फिर एक और हाई, ठीक है। बस इस price action का जो मूवमेंट था वो थोड़ा सा स्लो था because Nifty है और निफ्टी में रिलायंस जब नौ परसेंट डाउन हो, आठ परसेंट डाउन हो तो जाहिर सी बात है मोमेंटम जो होगा वो स्लो होगा। हाँ, थोड़ा सा मोमेंटम स्लो इसलिए हो रहा है क्योंकि हम लोअर लेवल पे हैं और हमारे पास नियरेस्ट रेजिस्टेंस हैं पंद्रह आठ सौ, पंद्रह नौ सौ, ये सारे हमारे पास आठ सौ पचास ये रेजिस्टेंस है। तो यहाँ से जैसे ही एक फास्ट मूव करना स्टार्ट करेगा तब आपको एक स्ट्रॉन्ग बाइंग देखने को मिलेगी, जो कि ग्लोबल मार्केट के पॉजिटिव होने के बाद चांसेस हैं कि वो मिल सकती है, ठीक है। तो इतना आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है।
ग्लोबल मार्केट की बात करें करेंटली तो देख लेते हैं यहाँ पे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा खासा बाउंस बैक देखने को मिला है, नीचे से देखने को मिला है, तो ये अच्छी बात है। जब भी नीचे से देखने को मिलता है तो होता क्या है, अब यहाँ पे देखो सिंपल सी चीज़ ये, ये मोमेंट हुआ, यहाँ पे ये एक डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म कर सकता है अगर ये हाई निकलता है तो। अगर ये हाई निकलता है तो फिर ये चांसेस हैं कि यहाँ तक ये इजीली जा सकता है। तो हमारे मार्केट में भी पंद्रह हज़ार कह सकते हैं, सोलह हज़ार पाँच सौ छः सौ तक का यहाँ पे एक पाथ ओपन होता हुआ दिखाई देगा। सिर्फ और सिर्फ यूएस मार्केट को यहाँ पे डाउ जोन्स को कितना निकालना है, इकतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर ट्रेड करना है। इतना आपको यहाँ पे क्लियरली समझ में आ गया होगा। जब तक इस लो के नीचे नहीं जाएगा तब तक हम एग्रेसिव सेल नहीं करेंगे अपने मार्केट को भी, ठीक है। इतना आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट आपको यहाँ पे समझ में आ गए होंगे। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।